हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari job news. ये 6 और 7 December 2020 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स क्वेश्चंस हैं। PDF available है विद नोट्स, MCQ है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या आप इसे वीडियो खत्म होने से ठीक पहले मेरे बगल में जो डाउनलोड का लिंक आता है वहां से ले सकते हैं। शुरू करते हैं। बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं दो दिनों के। उससे पहले एक इन्फॉर्मेशन, 2020 का जनवरी से नवंबर तक का अपडेटेड करंट अफेयर्स PDF आ चुका है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। 1200 से ज़्यादा MCQ हैं और ढेर सारे नोट्स हैं उसमें। ओके, हर क्वेश्चन के नीचे उसका डिटेल नोट्स दिया गया है ताकि आपको एक एक बात समझ में आ जाए। हजारों लोग डेली ले रहे हैं तो आप भी देख सकते हो डिस्क्रिप्शन में। शुरू करते हैं और पहला क्वेश्चन, चांद पर झंडा गाड़ने वाला दुनिया का दूसरा देश कौन सा बन गया है? मतलब मून पर फ्लैग प्लांट करने वाला वर्ल्ड का सेकंड कंट्री कौन सा है? आंसर होगा चाइना। ओके, पहला कंट्री कौन है? अमेरिका। तो अमेरिका के बाद चीन ने चांद पर झंडा फहरा दिया है, ठीक है, झंडा गाड़ दिया है, प्लांट कर दिया है। देखिए, अमेरिका ने लगभग 50 साल पहले चांद पर अपना पहला झंडा गाड़ा था। उसके बाद तो बहुत सारे कई सारे झंडे उसने वहाँ पर लगाए हैं, लेकिन अगर कंट्री की बात करें तो सेकंड कंट्री ये चाइना बना है। और किस स्पेस क्राफ्ट के थ्रू ये झंडा वहाँ पर गाड़ा गया है? तो चांग ई 5 नाम का एक स्पेस क्राफ्ट है और उसी से ये किया गया है। ओके, चांग ई क्या है? देखिए, चांद से मिट्टी और पत्थर के नमूने पृथ्वी पर लाने के लिए एक तैयार किया गया मिशन है और वो स्पेस क्राफ्ट है और उसको 24 नवंबर को लॉन्च किया गया था और 1 दिसंबर को चांद पर वो लैंड किया और अब उसने वहाँ झंडा फहरा दिया। एक अलग बात है मून पर फ्लैग लगाना, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्वेश्चन। तो चांद पर पहला झंडा कब गाड़ा गया था यानी प्लांट किया गया था? तो अमेरिका के द्वारा 1969 में। ये अपोलो 11 का ये वीडियो है। अपोलो 11 जो मिशन था अमेरिका का, तो उसी दौरान चांद पर पहला झंडा लगाया गया था। और उस वक्त कौन थे एस्ट्रोनॉट? तो नील आर्मस्ट्रॉन्ग और बज एल्ड्रिन, तो उन दोनों ने मिलकर गाड़ा था। और उसके बाद हालांकि और भी मिशन अमेरिका के जाते रहे और 5 और झंडे चांद के अलग अलग जगहों पर वहाँ गाड़े गए हैं अमेरिका के। ओके, और चीन अब दूसरा देश बन गया है जिसने अपना फ्लैग प्लांट किया है। ओके, तो सवाल होगा कि यहाँ पर कि इंडिया का चंद्रयान भी था तो उसमें भी फ्लैग प्रिंट था, तो क्या वो काउंट नहीं होगा कि इंडिया का भी तो फ्लैग वहाँ पर चला गया? तो नहीं, देखिए यहाँ पर टेक्निकलिटी है जो उसको देखना होगा। हम बात कर रहे हैं मून के सरफेस पर झंडा गाड़ने की। ओके, और अगर हम बात करें कि झंडा भेजने की, तो ये तो सबसे पहले USSR ने किया था 1959 में लूनर 2 मिशन के तहत, जब उसने अपने स्पेस क्राफ्ट को वहाँ पर क्रैश लैंड करा दिया गया था। ओके, और उस स्पेस क्राफ्ट पर USSR का झंडा प्रिंट था।
तो यहाँ प्रिंट की बात नहीं हो रही है, पूरा झंडा की बात हो रही है। ओके, तो यह सवाल उठता है कि किस रॉकेट से इस स्पेसक्राफ्ट को भेजा गया था। तो चीन ने इसे लॉन्ग मार्च 5 रॉकेट से भेजा था। ओके, और चीन का जो लैंडर है वो लैंड कर चुका है, उसने ड्रिल भी कर लिया और ड्रिल करके करीब 2 किलोग्राम रॉक्स जो है वो कलेक्ट किए और उसके बाद उसने फ्लैग जो है वहाँ पर प्लांट कर दिया। ठीक है, और स्पेसक्राफ्ट का एक हिस्सा वहीं रह गया मून पर और एक हिस्सा वापस जो है वो लौट आएगा। ऊपर कैसे लौटेगा वो आप देख रहे हो। ओके, और फिर ये मून का जो ऑर्बिट कर रहा है ऑर्बिटर, उससे जुड़ जाएगा, फिर कनेक्ट ये होके वो भी काफ़ी डिफिकल्ट होता है प्रोसेस। जब वो अटैच हो जाएगा तो वापस वो पृथ्वी पर आ जाएगा। ओके, और पृथ्वी पर Mongolia region, inner Mongolia region है चाइना में, वहाँ पर इसको लैंड कराने की बात है। ठीक है, तो अगर ये सफल हो जाता है तो मिट्टी और पत्थर लाने वाला चीन जो है वो तीसरा देश बन जाएगा। और हाँ, जब फ्लैग की बात हो रही है तो उसके बारे में बता दूँ कि ये जो चाइना का फ्लैग है उसको ख़ास तरीके से बनाया गया है। वहाँ पर फ्लैग रखना भी काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, उसके कलर को बरकरार रखना, क्योंकि वहाँ कलर फेड हो जाता है और ये भी एक चैलेंज है। क्यों होता है? क्योंकि मून पर सीधे सूरज की रोशनी होती है और रेडिएशन आता है। ब्रह्मांड से भी जो बहुत सारे रेडिएशन है वो वहाँ पर आता है। पृथ्वी पर तो हम लोगों के सुरक्षा कवच है, बहुत सारा लेयर है, जैसे ओजोन है, इस तरह के कई सारे लेयर हैं, उसकी वजह से हम लोग बहुत सारे रेडिएशन से बच जाते हैं ब्रह्मांड के। लेकिन मून पर सीधा रेडिएशन होता है, तो उसकी वजह से यूनाइटेड स्टेट्स यानी अमेरिका के जो झंडे हैं वो लगभग लगभग अब फेड हो चुके हैं, मतलब कलर उसका फीका पड़ चुका है। लेकिन चीन ने जो ये फैब्रिक इस्तेमाल किया है वो ऐसा किया है कि ताकि जल्दी वो फेड ना हो सके, उसका कलर जो है डाउन ना हो सके। तो ये भी बात है। ओके, तो मून की बात हो रही है। आपको एक और बात बता दूं कि चाइना जो है वो उसने ये तय किया हुआ कि 2036 तक, 2036 तक चांद पर अपना मानव मिशन भेजेगा। अभी जो फ्लैग लगाया गया है उसमें मानव मिशन नहीं था, बिना ह्यूमन के ही ये सब कंप्यूटर रोबोट ने काम किया है ये सब काम। ओके, और भारत के बारे में बता दूं कि भारत का भी स्पेस प्रोग्राम काफ़ी बढ़ रहा है आगे, और इंडिया ने ये तय किया हुआ है कि 2028 तक इंडिया का अपना स्पेस स्टेशन होगा अंतरिक्ष में। चलिए, मुझे लगता है इस बारे में थोड़ा सा डिटेल बताना चाहिए था, इसलिए मैंने थोड़ा बताया, थोड़ा लंबा हो गया। आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन लेते हैं। केरल तमिलनाडु तट पर दिसंबर 2020 में आए चक्रवात का नाम बताएं। यहाँ बात हो रही है केरल और तमिलनाडु के तट पर। आंसर होगा बरवी। ओके, और ये चक्रवात जो है वो 5, 6, 7 दिसंबर को आया है। हालांकि ये साइक्लोन जो था टकराने से पहले काफ़ी कमज़ोर पड़ गया था, इसलिए आप मीडिया में बहुत ज़्यादा इसके बारे में नहीं सुन रहे होंगे। और आपको बता दूं कि ये अभी हाल के समय में बंगाल की खाड़ी और अरब सागर को मिला लें तो ये तीसरा ऐसा तूफान था। 23 नवंबर को अरब सागर में गति नाम का तूफान उठा था जो कि सोमालिया के तट से जाकर टकराया था। 25 नवंबर को बंगाल की खाड़ी में उठा था निवार, ओके, जो कि पुदुचेरी से टकराया था। और अब ये जो है आया तूफान। आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन, किस देश ने दिसंबर 2020 में जलवायु आपातकाल की घोषणा की है? आंसर होगा न्यूजीलैंड। ओके, देखिए अभी जो पॉल्यूशन की स्थिति है, कार्बन एमिशन की जो हालात है, उसमें जलवायु आपातकाल अगर कोई देश लगाता है तो एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ हो जाता है एग्जामिनेशन के लिए भी। देखिए न्यूजीलैंड ने 2 दिसंबर को अपने देश में ये क्लाइमेट इमरजेंसी घोषित किया है। वहाँ की संसद में 1 घंटे बहस हुई, उसके बाद पक्ष में मतदान हुआ। और इस इमरजेंसी के साथ ये भी बताया गया है कि न्यूजीलैंड का जो सार्वजनिक क्षेत्र का जो जितने भी उद्योग हैं, चाहे परिवहन है, चाहे जो भी है, उसको 2025 तक कार्बन न्यूट्रल कर दिया जाएगा। मतलब उसे कार्बन ना निकले और निकले भी तो ऐसा हो कि हम कंट्रोल कर सकें। ओके, वहाँ के प्रधानमंत्री कौन है? Jacinda Ardern. Okay, यहाँ पर एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे दूँ आपको कि न्यूजीलैंड को अगर जोड़ लें तो टोटल अब तक 32 कंट्री हो गए हैं जिन्होंने क्लाइमेट इमरजेंसी अपने देश में घोषित की है। न्यूजीलैंड तो है ही, जापान, कनाडा, फ्रांस, ब्रिटेन, ऐसे 32 कंट्री अब तक हो चुके हैं। ओके, तो एक इम्पॉर्टेंट बात है, क्लाइमेट चेंज की वजह से बहुत हम लोग प्रॉब्लम झेल रहे हैं और अभी पॉल्यूशन, बारिश का हो जाना, तूफान जो लगातार आ रहे हैं, भारत जो झेल रहा है लगातार, अभी हाल के समय में 3 तूफान आ गए, तो वो सब क्लाइमेट जो चेंज हो रहा है, कार्बन एमिशन हो रहा है, उसकी वजह से हम लोग ये देख रहे हैं। आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस राज्य की विधानसभा ने ऑनलाइन गेम पर प्रतिबंध लगाने का बिल पास किया है, बैन लगाने का? आंसर होगा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की विधानसभा ने 1 दिसंबर को ये जो विधेयक है वो पास किया है। विधेयक का नाम है आंध्र प्रदेश गेमिंग संशोधन विधेयक 2020। और अब वो गवर्नर्स के सिग्नेचर होने के साथ ही राज्य में ऑनलाइन गेम पर बैन लग जाएगा। ओके, वहाँ के मुख्यमंत्री हैं YS Jagan Mohan Reddy. तो उन्होंने कहा है कि राज्य में यानी आंध्र प्रदेश में बहुत सारे ऐसे युवा थे जो ऑनलाइन गेम खेलने के बाद कर्ज में फंस गए और आत्महत्या तक कर लिया बहुत सारे युवाओं ने। ओके, ऑनलाइन गेम में फंस जाते लोग, जुआ ये सब जो है काफ़ी उसमें लोगों के पैसे चले जाते हैं और ब्लफिंग भी होता है, तो इसलिए इसको बैन लगाया गया है और ये बात सब कही गई है। ओके, एक तो एक अलग तरह का ये राज्य हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो आंध्र प्रदेश की बात हो रही है, वहाँ की राजधानी कितनी है? 3 है। विशाखापट्टनम है कार्यकारी राजधानी यानी वर्किंग कैपिटल है, अमरावती है विधायी राजधानी यानी लेजिस्लेटिव कैपिटल है, और कुरनूल है जो कि न्यायिक राजधानी यानी जुडिशियल कैपिटल है। वहाँ के गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। अगला क्वेश्चन लेते हैं, उससे पहले बता दूं फिर से कि 2020 का करंट अफेयर्स अवेलेबल है जनवरी से नवंबर तक का। जैसे मैं डिटेल बताता हूं और जो डेली का PDF होता है ऐसे ही डिटेल में नोट्स भी होता है MCQ के साथ, तो तमाम आपके एग्जामिनेशन में काम आएगा। जनवरी से नवंबर तक का PDF इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, नौवां अंतर्राष्ट्रीय सैंड आर्ट फेस्टिवल 2020 किस राज्य में सेलिब्रेट किया जा रहा है, कहाँ मनाया जा रहा है? आंसर होगा उड़ीसा। ओके, ये 1 दिसंबर से शुरू हुआ है और अभी लगातार चल रहा है, कोविड-19 प्रोटोकॉल के साथ चल रहा है और देश भर के 70 से ज़्यादा कलाकार वहाँ पर पहुँचे हैं। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय सैंड आर्टिस्ट वहाँ पर अपनी प्रतिभा दिखा रहे हैं और प्रसिद्ध जो रेत कलाकार हैं पद्मश्री सुदर्शन पटनायक, तो वो मुख्य तौर पर पूरे इवेंट को एक तरह से देख रहे हैं। ओके, तो ये आयोजन वहाँ पर हो रहा है। ओके, तो उड़ीसा की बात हो रही है, वहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक। अगला क्वेश्चन लेते हैं, नागरिक सुरक्षा दिवस यानी सिविल डिफेंस डे ये कब मनाया जाता है? आंसर होगा 6 दिसंबर। ओके, नागरिकों को जागरूक करने के लिए और नागरिक सुरक्षा के महत्व को बताने के लिए ये दिवस आयोजित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर APJ Abdul Kalam की जीवन पर लिखी गई एक बुक है 40 years with Abdul Kalam untold story, तो शीर्षक की बुक है, उसका विमोचन किसने किया, लॉन्च किसने किया? आंसर होगा एम वेंकैया नायडू, भारत के उपराष्ट्रपति ने। उन्होंने 3 दिसंबर को इस बुक को लॉन्च किया है। और इस बुक के राइटर कौन है? तो डॉक्टर ए शिवधानु पिल्लई, तो वो है राइटर। तो डॉक्टर पिल्लई जो है, जो राइटर हैं, उन्होंने APJ Abdul Kalam के साथ काम भी किया हुआ है। जब वो सैटेलाइट से रिलेटेड काम कर रहे थे तो उसमें काम किया हुआ है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन, किस राज्य की सरकार ने 8वीं से 12वीं तक के छात्रों को ऑनलाइन पढ़ाई के लिए मुफ्त टैबलेट देने की घोषणा की है? आंसर होगा हरियाणा। ओके, हरियाणा सरकार ने स्टूडेंट्स को ये देने की बात कही है कि अभी जो कोरोना महामारी है उस दौरान जो स्कूल नहीं खुल रहे हैं, तो ऐसे में जो सरकारी बच्चे हैं सरकारी स्कूल के, उनको ये टैबलेट दिया जाएगा ताकि वो पढ़ाई कर सकें। ओके, और ये 12वीं पास करने के बाद ये टैबलेट जो है वापस लौटाना होगा। तो इसमें प्री लोडेड कंटेंट होंगे, डिजिटल बुक होगा, वीडियो होगा, बहुत सारी चीज़ें होंगी। तो ये एक इम्पॉर्टेंट बात है। हरियाणा की बात हो रही है, मुख्यमंत्री कौन है? मनोहर लाल खट्टर। राजधानी क्या है? चंडीगढ़। और गवर्नर कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य।
अगला क्वेश्चन लेते हैं, रवि पटवर्धन का निधन हो गया है तो किस लिए जाने जाते थे? आंसर होगा टीवी कलाकार के रूप में जाने जाते थे। टीवी कलाकार के रूप में मराठी और हिंदी सिनेमा जगत में काफ़ी काम किया था। हार्ट अटैक की वजह से उनका निधन हुआ है। उनका जन्म हुआ था 1937 में। ओके, आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने दिसंबर 2020 में किस पूर्व प्रधानमंत्री को श्रद्धांजलि देते हुए उनके सम्मान में एक स्मारक डाक टिकट जारी किया है? आंसर होगा इंद्र कुमार गुजराल। ओके, उनके सम्मान में ये किया गया है। 4 दिसंबर को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इंद्र कुमार गुजराल की जयंती पर उनके सम्मान में ये डाक टिकट जारी किया गया। 12वें प्रधानमंत्री थे भारत के। अप्रैल 1997 से लेकर मार्च 1998 तक उन्होंने प्रधानमंत्री के रूप में काम किया था। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। कैसा लगा ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में। और अभी जो आपने वीडियो देखा उसका PDF आ गया है विद नोट्स MCQ के साथ, फ्री में डाउनलोड कर लीजिए आज का ये जो वीडियो है उसका PDF। और हाँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी और भी PDF available है, 2019 का, 2020 का PDF है करंट अफेयर्स का। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर करना, साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलना।